Hello everyone, welcome to Vivekananda Agriculture Academy. विद्यार्थियों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे BCECE counselling PCMB joint group के बारे में। ऐसे विद्यार्थी जो PCB PCM group से कल फर्स्ट राउंड में कोई सीट कोई कोर्स पा चुके हैं, वो एग्रीकल्चर में BSc agriculture, BSc horticulture, fisheries या फिर मेडिकल में BSc nursing, OT, lab technician, B pharma आदि कोर्स। उनका सवाल है कि सर हमें सीट को फ्रीज करना है या फिर अपग्रेड करना है। विद्यार्थियों, पहला सवाल तो ये है कि यदि आपको मन चाहा कॉलेज मिल चुका है आपके रैंक अकॉर्डिंग जो आपने चॉइस फिल में टॉप पर फिल किया था, तो आपको अपने कोर्स को फ्रीज कर लेना चाहिए, सीट को अपने फ्रीज करना चाहिए। यदि कई ऐसे विद्यार्थी होंगे जिन्हें चॉइस फिलिंग के अकॉर्डिंग काफ़ी निचला कॉलेज निचला कोर्स मिला है, मान लीजिए आपने बीएससी नर्सिंग में जो नौ कॉलेज फिल किए तो हो सकता है आपको नौवां हो, आठवां हो, सातवां हो। रैंक आपकी अगर अच्छी है तो आपको एक बार अपग्रेड कर देना चाहिए। देख लो ट्राई करके क्या जाता है, यार ऊपर मिल जाता ज़्यादा बेटर है। हाँ, यदि जो कॉलेज आपको मिला हुआ है यदि आपके घर के काफ़ी करीब है तो आपको वो कॉलेज ले लेना चाहिए। अदरवाइज आप फ्रीज करेंगे तो अपग्रेड करेंगे तो दोनों केस में आपको डॉक्यूमेंट वेरीफाई करने के लिए रिपोर्टिंग सेंटर जो आपको दे रखा होगा उसमें जाना पड़ेगा। वहाँ पर वहाँ पर आपको सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेकर के जाना होगा। डॉक्यूमेंट की लिस्ट ऑलरेडी दी रहती है, आप सभी को पता भी है, कई बार हम लोग वीडियो बना चुके हैं उसके बारे में। और उन डॉक्यूमेंट में आपको तीन डॉक्यूमेंट्स और ऐड कर लेने, एक आपको चॉइस फिलिंग जो हाल ही हाल ही में आपने की थी, इसके बाद में जो कल अलॉटमेंट लेटर जारी हो चुका वो, इसके बाद में एक बायोमेट्रिक फॉर्म, बायोमेट्रिक फॉर्म को फिल करके ले जाना होगा। और ये फॉर्म आपको BCECE की वेबसाइट डाउनलोड ऑप्शन में आपको मिल जाएगी। ठीक, अब यहाँ पर बात करें हम लोग जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के दौरान, कई विद्यार्थी आज ही डॉक्यूमेंट वेरीफाई के लिए अपने अपने कॉलेज रिपोर्टिंग सेंटर पर गए हुए हैं, वो करवा रहे होंगे। और आप पास अभी यहाँ पर दो दिन है जो आज नहीं जा पाए संडे में, हालांकि यहाँ पर संडे से मतलब नहीं होता है, यदि कोई दिन छुट्टी होती तब भी यहाँ पर कॉलेज आप खुलता है, डॉक्यूमेंट वेरीफाई भी होते हैं। ठीक, कई विद्यार्थी मोस्टली कल जाएंगे 28 और नवंबर ट्वेंटी नाइन यानी 29 अक्टूबर तक केवल यहाँ पर जो है आपको डॉक्यूमेंट वेरीफाई करने के यहाँ पर डेट है। ठीक, जो आज नहीं जा पाए कल और परसों जाएंगे। डॉक्यूमेंट वेरीफाई जब हो जाएंगे तो वहाँ पर आपको वेरिफिकेशन स्लिप मिलेगी, वो वेरिफिकेशन स्लिप लेकर के आपको अपनी फ़ीस सबमिट करनी होती है। और अगर बात करें हम लोग यहाँ पर फ़ीस के बारे में, तो बीएससी एग्रीकल्चर टोटल फीस होती है यहाँ पर, वो लगेगी लगभग दस हज़ार के आसपास। अब सवाल आता है सर बीएससी नर्सिंग की गवर्नमेंट कितनी फ़ीस होती है? विद्यार्थियों, बीएससी नर्सिंग की जो टोटल फीस होती है वो बिल्कुल जीरो फीस है।
ट्यूशन फीस बिल्कुल कोई फीस नहीं होती है। बात करो अगर आप पटना की या फिर गया में जो विद्या जो विद्यार्थी पढ़ रहे हैं पुराने वाले, आप उनसे संपर्क कर सकते हैं। यहाँ पर जीरो फीस है, गवर्नमेंट कॉलेज की कोई फीस नहीं होती है। केवल पावापुरी में लगता है चार साल का अठारह हज़ार रुपये वन टाइम जमा हो जाता है। अभी जो विद्यार्थी मिला होगा जिनको बीएससी नर्सिंग पावापुरी में। बाद की बात करें अदर कॉलेज में, अब जो वहाँ पर जो चार्ज लगता है वो केवल हॉस्टल चार्ज जो है वो वहाँ के प्रिंसिपल साहब अगर चाहते हैं तो हॉस्टल चार्ज लिस्ट चिपका देते हैं, इतना पर मंथ लगेगा, पाँच सौ रुपये जो भी लगता हो। बाद बाकी आपको केवल मैस चार्ज देना पड़ता है। अब मैस चार्ज का कितना भी आप मिनिमम जोड़ सकते हैं एक पर आ, एक मंथ का, तो वो लगभग कहीं पर पच्चीस सौ है, कहीं पर तीन हज़ार रुपये है, इस तरह से वहाँ पर जो है लगता है। फिलहाल आप जो है कम से कम आठ दस हज़ार रुपये आप पॉकेट में डाल लीजिएगा, ताकि कोई ज़रूरत पड़ती है तो आपको वहाँ पर काम ना रुक पाए। इस तरह से यहाँ पर विद्यार्थी फीस होती है। और मुझे लग रहा है कि जो जीरो फीस है, इसलिए शायद बिहार में बीएससी नर्सिंग की जो कट ऑफ जाती है सबसे हाईएस्ट जाती है। हालांकि इस बार का जो कट ऑफ बीएससी नर्सिंग का वो काफ़ी दुखद है और मैं काफ़ी चिंतित हूँ कल से जिन विद्यार्थियों को नहीं मिला है। मतलब आप यकीन नहीं करेंगे, जब बिहार में टोटल बीएससी नर्सिंग की 300 सीट थी तब केवल पाँच कॉलेज थे, सात कॉलेज हुए, आज टोटल नौ कॉलेज हैं और नौ कॉलेज में टोटल जो सीट है 540 सीट है। इसके बावजूद भी उन बच्चों को सीट नहीं मिली जिनको मिलनी चाहिए थी। आप सोचिए 540 पर क्या 700 जिसकी रैंक उसको नहीं मिलता, क्या जिसको आठ उसको नहीं मिलता? कई विद्यार्थी बीएससी एग्रीकल्चर में गए होंगे, कई विद्यार्थी हॉर्टिकल्चर में गए होंगे, कई विद्यार्थी अलग अलग कोर्स में गए होंगे। तो ये है, मतलब अब ये सोचने की बात है आखिर में सीटें कहाँ जा रही हैं, सीटें ये क्यों गायब हो रही हैं, क्यों नहीं उन बच्चों को मिल पा रहा है जो जब कम सीट के दौरान मिल जाता था। तो विद्यार्थी जिनको नहीं मिला, मैं आपसे यही सलाह दूंगा आप सेकंड का वेट करिए। हो सकता है आपको सेकंड राउंड में आठ सौ रैंक नौ सौ रैंक तक हो सकता है कट ऑफ आपकी पहुँचे। यदि आपकी रैंक एक हज़ार ग्यारह बारह तक है, आपको BSc nursing b pharma आदि कोर्स में एडमिशन चाहिए तो हो सकता है आपको मॉपअप राउंड में मौका आपको मिलेगा। ठीक है विद्यार्थियों, आशा करते हैं आपको दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी। अच्छा लगा वीडियो से लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। यदि आप चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर एक वीडियो की जानकारी आपको जल्दी टाइम पर मिलती रहे। Thank you.